हाय गाइस, सत श्री अकाल, नमस्ते, welcome back to my channel. तो आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी कि बड़े से बड़े carpet की deep cleaning हम कैसे कर सकते हैं और कुछ-कुछ टिप्स भी मैं आपको इधर बताऊंगी। और deep cleaning करते समय जो इसमें से डस्ट निकलती है ना, वो भी मैं आपको दिखाऊंगी। तो चलिए वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत करना, एंड तक देखना, छोटी सी वीडियो है। चलिए जी शुरू करते हैं।
चलिए जी, सबसे पहले मैं आपको अपना carpet दिखा देती हूँ। ये है जी हमारा carpet, बड़ा सा सात बाई दस का है, ये बारह साल पुराना है। आज हम इसकी deep cleaning करने वाले हैं।
तो देखिए, सबसे पहले तो मैंने एक ब्रश ले लिया है, पुराना कपड़े धोने वाला जो ब्रश रहता है बस वो ही ले लीजिए आप। और हम पूरे carpet पे अच्छी तरह से ब्रश मार देंगे ताकि जो भी कचरा वगैरह, कई बार तो धागे धागे रहते हैं उसमें, धागे कम लेकिन बाल ज़्यादा रहते हैं क्योंकि हम लोग कंघी वगैरह करते हैं बच्चों की खुद की, तो उड़ उड़ के पूरे इस पे बाल चिपक जाते हैं। अभी मैं देखिए आपको दिखा रही हूँ कितने सारे बाल निकले हैं। ये अभी मैंने आधे carpet पे ही मारा है, तभी भी देखिए इतने निकले हैं, अभी आधा हमारा बाकी है तो उस पर भी हम अच्छी तरह से ऐसे ये ब्रश मार देंगे। तो उसके बाद मैं वैक्यूम क्लीनर यूज़ करूँगी। अभी आप में से कुछ लोग मुझे बोलेंगे कि हमारे घर पे तो वैक्यूम क्लीनर नहीं है, तो उनको क्या करना है, उनको भी स्टार्टिंग यहीं से करनी है। ब्रश ले लीजिए पहले, उस पर ये carpet पे ऐसे अच्छी तरह मारेंगे आप ब्रश, बाल वगैरह जो भी कचरा वगैरह होगा सब ब्रश से निकल जाएगा। और उसके बाद तो देखिए ये मैंने तो वैक्यूम लिया है, वैक्यूम के अंदर भी देखिए एक छोटा सा ब्रश रहता है, वो मैंने ऑन कर लिया है ब्रश। पहले अच्छी तरह से हमने बड़े वाले ब्रश से निकाल लिए हैं बाल, और अब भी जो भी रह गया है थोड़ा बहुत वो वैक्यूम क्लीन कर देगा, डस्ट वगैरह पूरी अपनी खींच लेगा और जो भी है कचरा खींच लेगा।
तो देखिए, जिनके घर पर वैक्यूम क्लीनर नहीं है उनको भी ऐसे ही करना है। सबसे पहले ब्रश मारना है इसके ऊपर, carpet के ऊपर। तो उसके बाद में जो हमारा तीली वाला झाड़ू रहता है उसको थोड़ा दबाकर मारना है ताकि डस्ट वगैरह सब निकल जाए अच्छी तरह से और कचरा भी निकल जाए।
तो ऊपर से तो हमारा ये carpet अच्छी तरह से क्लीन हो चुका है। अभी आ गई है बारी बैक साइड की, और बैक साइड देखिए मैं कैसे करती हूँ, इसको पूरा आधा फोल्ड कर लेती हूँ क्योंकि carpet है जो काफ़ी बड़ा है हमारा, तो इसलिए मेरे से पूरा नहीं उठाया जाता। मैं आधा आधा करके उसको ऐसे क्लीन करती हूँ बैक साइड से, क्योंकि मुझे तो ही तसल्ली होती है अगर दोनों साइड से मैं वैक्यूम करूँ इसको, क्योंकि छोटी मोटी जो डस्ट रहती है वो भी अच्छी तरह से निकल जाती है। तो देखिए मैं फर्शी पर भी मार रही हूँ, फर्शी को भी नहीं छोड़ूंगी। तो वैसे तो हमारा ये वैक्यूम क्लीनर है जो हाई क्वालिटी का है, हाई स्पीड पे मैं करके वैक्यूम करती हूँ तो पूरी डस्ट खींच लेता है अच्छी तरह से, लेकिन मुझे तसल्ली तो ही आती है अगर मैं दोनों साइड से इसको वैक्यूम करूँ। हमारे घर के एकदम सामने बिल्डिंग का काम चल रहा है, जिसकी वजह से हमारे अंदर मतलब घर के अंदर बहुत ही ज़्यादा डस्ट हो जाती है, तो मुझे ये हफ्ते दस दिन में क्लीनिंग करनी ही पड़ती है। आप अपना carpet कैसे क्लीन करते हैं, अगर ऐसे ही करते हैं तो मुझे कमेंट कर कर ज़रूर बताना। तो गाइज़ आपको एक बात मैं इधर बता देती हूँ, ये जो मेरा carpet है ना, ये पूरे बारह साल पुराना है, अभी भी वैसे का वैसा ही पड़ा है।
इसके पीछे राज है मेरी ये deep cleaning का, क्योंकि मैं अच्छी तरह से इसको क्लीन रखती हूँ तो ही ये इतना अच्छा पड़ा है और भी पता नहीं कितने साल ऐसे ही चलने वाला है ये। तो देखिए ये हमारी पूरी क्लीनिंग हो चुकी है। तो उसके बाद मैं अभी आपको डस्ट दिखाती हूँ। देखिए ये वैक्यूम के अंदर जो डस्ट बैग होता है ना, उसमें से आपको डस्ट बताऊंगी कितनी निकली है इसमें से, क्योंकि मैं आपको पहले ही बता चुकी हूँ हमारे घर के सामने काम चल रहा है तो उसकी वजह से इधर डस्ट बहुत ज़्यादा हो जाती है। तो चलिए गाइस आज की वीडियो में इतना ही। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो एक लाइक का बटन दबा दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.